जय हिंद दोस्तों, कैरियर पॉइंट के यूट्यूब चैनल पर मैं अनिल कुमार आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज है सात मई और आज आपका ssc mts का कोई एग्जाम नहीं हुआ है, तो आज हम क्वेश्चन करने वाले हैं जो आपके अभी एनालिसिस अभी एग्जाम हुए हुए हैं, तो उनका पूरा एनालिसिस हम इस वीडियो में करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहना अगर आपका ssc mts का एग्जाम है। अगर आप लोग फ्रेंड्स आज कैरियर पॉइंट पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में। तो चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो को शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन है, लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? फ्रेंड्स याद रखना कावरती लक्षद्वीप की राजधानी है। ऑप्शन नंबर बी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, समुद्र पुत्र के नाम से किसे जाना जाता है? फ्रेंड्स लक्षद्वीप को समुद्र पुत्र के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, विधानसभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? याद रखिए फ्रेंड्स नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। नेक्स्ट है friends very very important question, panchayat के सदस्य चुने जाने के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? फ्रेंड्स ये आपका क्वेश्चन है ना, ये अभी सीजीएल जो अभी मेंस हुआ है उसके अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो याद रखना फ्रेंड्स, पंचायत का सदस्य चुने जाने के लिए न्यूनतम जो आयु है वो इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स पंचायत राज भारत में सबसे पहले लागू किया गया था राजस्थान के नागौर जिले में, और पंचायती राज की व्यवस्था जो की थी वो बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा की गई थी। याद रखिएगा राजस्थान के नागौर जिले में सबसे पहले भारत के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, गीता रहस्य के लेखक कौन है? फ्रेंड्स बाल गंगाधर तिलक गीता रहस्य के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगर फ्रेंड्स आप लोग चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, जिससे कि आपको आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। फ्रेंड्स नेक्स्ट है, अखबारी कागज के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे नेपा नगर प्रसिद्ध है। और फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए नेपा नगर कहाँ पर है, तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखना मध्य प्रदेश में है नेपा नगर। ठीक है, ये किसके लिए प्रसिद्ध है? अखबारी कागज के लिए। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, जब भारत को स्वतंत्रता की मंजूरी दी गई उस समय यूके में कौन सी पार्टी सत्ता में थी? फ्रेंड्स लेबर पार्टी यूके में सत्ता में थी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा लेबर पार्टी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, शास्त्रीय संगीत किससे संबंधित है? फ्रेंड्स सामवेद से। ऑप्शन नंबर डी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाता है वेदों की कुल संख्या कितनी है, तो फ्रेंड्स याद रखना वेदों की कुल संख्या चार है। कौन कौन से हैं फ्रेंड्स? पहला ऋग्वेद, दूसरा अथर्ववेद, तीसरा यजुर्वेद और चौथा है सामवेद। चार वेद हैं, चारों के चारों आपके ऑप्शन में भी हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, माइकल ओ डायर की हत्या किसने की थी? याद रखिए फ्रेंड्स उधम सिंह के द्वारा माइकल डायर की हत्या की गई थी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा Udham Singh. Next very important question है, एगमार्क का किससे संबंध है? तो दोस्तों याद रखना एगमार्क गुणवत्ता से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा गुणवत्ता।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हमारे संविधान का भाग दो किससे संबंधित है? फ्रेंड्स याद रखना भाग दो का संबंध है नागरिकता से। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाए भारत में कैसी नागरिकता का प्रावधान है, तो याद रखना फ्रेंड्स भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान किया गया है। और फ्रेंड्स आज की इस क्लास में हम टोटल पचास क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, शांति का सागर सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर स्थित है? फ्रेंड्स याद रखना सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी चंद्रमा पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा, शांति का सागर, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति फ्रेंड्स राज्यपाल के द्वारा की जाती है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाए राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, जो भी राज्यपाल होते हैं, उपराज्यपाल होते हैं, प्रशासक होते हैं ना, सभी की नियुक्ति फ्रेंड्स प्रेसिडेंट राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अगर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाए राज्यपाल हो, उपराज्यपाल, प्रशासक या राष्ट्रपति, इन सभी की नियुक्ति के लिए कम से कम आयु कितनी होनी चाहिए, तो याद रखना फ्रेंड्स पैंतीस साल, ठीक है। और फ्रेंड्स याद रखेंगे जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं वो है द्रौपदी मुर्मू, जो कि भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स नेक्स्ट है फ्रेंड्स मुस्लिम लीग ने पृथक राज्य पाकिस्तान की घोषणा किस वर्ष की थी? फ्रेंड्स याद रखना 1940 में पाकिस्तान की घोषणा की गई थी मुस्लिम लीग के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाता है पाकिस्तान का पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो फ्रेंड्स याद रखेंगे मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल थे। फ्रेंड्स मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि महात्मा गांधी के द्वारा दी गई थी। और फ्रेंड्स आप लोग याद रखेंगे इनका जो निवास स्थान, अगर आपसे पूछा जाए कि मोहम्मद अली जिन्ना का निवास स्थान कहाँ पर है, तो याद रखना फ्रेंड्स मुंबई में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सबसे निम्न ग्रेड का कोयला कौन सा है? सबसे निम्न ग्रेड का कोयला होता है फ्रेंड्स पीट कोयला, सबसे निम्न ग्रेड का कोयला होता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन है? फ्रेंड्स याद रखना इंद्र ऋग्वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण देवता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, अमेरिका और कनाडा को कौन सी रेखा अलग करती है? फ्रेंड्स याद रखना उनचासी अक्षांश रेखा अमेरिका और कनाडा को अलग करती है। Option number A right answer होगा, उनचासवीं अक्षांश रेखा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे प्रदान किया जाता है? फ्रेंड्स याद रखना खेल प्रशिक्षकों को, जो कोच होते हैं उनको द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा, खेल प्रशिक्षक या कोच को। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? फ्रेंड्स याद रखेंगे 395। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा, कितने आर्टिकल थे? तीन सौ पिचानवे।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? फ्रेंड्स याद रखेंगे स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई थी। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स आपने कमेंट करना है आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने कब की थी, ये आप लोगों का होमवर्क है, ये आपने कमेंट करना है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा है? तो याद रखना फ्रेंड्स हाइड्रोजन आवर्त सारणी का पहला तत्व है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाए भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है, तो फ्रेंड्स याद रखना भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन गैस को कहा जाता है। और फ्रेंड्स याद रखना ये सबसे हल्की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, गोल घर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? फ्रेंड्स याद रखना सत्रह सौ छियासी में गोल घर का निर्माण हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा सत्रह सौ छियासी। नेक्स्ट है शक संवत का आरंभ कब हुआ था? फ्रेंड्स अठहत्तर ईस्वी में शक संवत का आरंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है महाभारत के रचयिता कौन थे? महाभारत के रचयिता थे friends Maharshi Vedvyas. Option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। और फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा है महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक लड़ा गया था, तो याद रखना फ्रेंड्स 18 दिन तक, 18 डेज तक लगातार कौरव और पांडवों के बीच में कुरुक्षेत्र में महाभारत का युद्ध लड़ा गया था। ठीक है, और इसके रचयिता कौन थे फ्रेंड्स? महाभारत के महर्षि वेदव्यास थे, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, किस संश्लिष्ट तंतु को कृत्रिम सिल्क कहा जाता है? फ्रेंड्स नायलॉन को कृत्रिम सिल्क कहा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा, नायलॉन को कहा जाता है कृत्रिम सिल्क। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, पिक्चर, ध्वनि और वीडियो से बनी निर्गत को क्या कहा जाता है? फ्रेंड्स याद रखेंगे मल्टीमीडिया कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा मल्टीमीडिया। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, महान शहीद भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को जब फांसी दी गई उस समय भारत का वायसराय कौन था? फ्रेंड्स याद रखेंगे लॉर्ड इरविन। लॉर्ड इरविन भारत का वायसराय था जब भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को फांसी दी गई थी। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा लॉर्ड इरविन। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारिक रूप में सबसे अंत में आया था? फ्रेंड्स सबसे अंत में आए थे फ्रांसीसी। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। और सबसे पहले 1498 में पुर्तगाली आए थे वास्को डिगामा। ठीक है, कहाँ पर आए थे friends Vasco da Gama? Calicut 1498, चौदह सौ अठानवे में, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, विदेशिया किस राज्य का एक लोक नृत्य है? फ्रेंड्स विदेशिया बिहार राज्य का लोक नृत्य है। और फ्रेंड्स आप लोग याद रखना बिहार राज्य दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। और फ्रेंड्स याद रखना विदेशिया जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में एसएससी सीजीएल में मैंने पूछा गया था ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, अहमदाबाद कपड़ा श्रमिक संघ के संस्थापक कौन थे? फ्रेंड्स याद रखना महात्मा गांधी अहमदाबाद कपड़ा श्रमिक संघ के संस्थापक थे। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। याद रखना फ्रेंड्स अहमदाबाद जो है वो गुजरात में है, इसको कहा जाता है फ्रेंड्स पूरब का बोस्टन। आपसे पूछा जाएगा पूरब का बोस्टन किसे कहा जाता है, तो फ्रेंड्स याद रखना अहमदाबाद को पूरब का बोस्टन कहा जाता है। और फ्रेंड्स याद रखेंगे महात्मा जी की, महात्मा गांधी जी के जन्म दिवस 2 अक्टूबर को हुआ था, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर गुजरात में। इनके जन्म दिवस 2 अक्टूबर को अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है, आप लोग याद रखेंगे।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स, एफिल टावर कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स पेरिस में स्थित है Eiffel tower. Option number D इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा पेरिस। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, शारदा अधिनियम किससे संबंधित है? फ्रेंड्स बाल विवाह से संबंधित है शारदा अधिनियम। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, एसी का पूर्ण रूप क्या है? फ्रेंड्स एसी का पूर्ण रूप है alternative current. Option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। और फ्रेंड्स एसी का खोज किसने किया था? विलिस कैरियर ने। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की प्रतिमा को किसने बनवाया था? फ्रेंड्स याद रखना चामुंड राय ने श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की प्रतिमा को बनवाया था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा चामुंड राय। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, माइकल डायर की हत्या किस वर्ष की गई? फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक और शेयर करेंगे जिससे हमें मोटिवेशन मिलेगा, आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आएंगे और उससे आप अपनी तैयारी यहाँ पर बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। फ्रेंड्स माइकल डायर की हत्या की गई थी 1940 में। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 1940। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो याद रखिएगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर ऑप्टिकल फाइबर कार्य करता है। Option number A right answer होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट है, प्रत्येक ग्रह सूर्य के साथ एक केंद्र में दीर्घवृत्त में चलता है, ये किसने कहा था? फ्रेंड्स ये कहा था केपलर ने। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए केपलर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, शिवाजी के शासनकाल की अवधि क्या थी? फ्रेंड्स याद रखेंगे सोलह सौ चौहत्तर से सोलह सौ अस्सी शिवाजी के शासनकाल की अवधि थी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, दमन और दीव की राजधानी कहाँ है? फ्रेंड्स दमन दीव की राजधानी दीव। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? फ्रेंड्स चीड़ वृक्ष से तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा चीड़ वृक्ष से। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, ईसा मसीह का जन्म कहाँ हुआ था? फ्रेंड्स याद रखना बेथलहेम में ईसा मसीह का जन्म हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? याद रखिए फ्रेंड्स विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। और फ्रेंड्स याद रखना ये आपका S S C C H S L combined higher secondary level exam में जो होता है आपका सी एस एल का एग्जाम होता है, उसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो याद रखिएगा friends cobalt vitamin B twelve में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बुद्धा स्मृति पार्क कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स पटना में। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा फ्रेंड्स पटना, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, कौन सा अनुच्छेद बच्चों को कारखानों में काम करने से प्रतिरोध करता है?
फ्रेंड्स अनुच्छेद 24 आर्टिकल 24 बच्चों को कारखानों में काम करने से प्रतिरोध करता है। ऑप्शन नंबर ए आर्टिकल 24 अनुच्छेद 24 सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट है, संसद का निम्न सदन किसको कहा जाता है? संसद का निम्न सदन फ्रेंड्स लोकसभा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए लोकसभा इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। उच्च सदन किसको कहा जाता है? तो याद रखेंगे राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। याद रखेंगे राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है और लोकसभा को निम्न सदन। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, अटाकामा मरुस्थल कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स दक्षिण अमेरिका में। अटाकामा मरुस्थल कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, कपड़े धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या होता है? याद रखिएगा friends, N A two C O three into ten molecule of water, ten H two O. Option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। टेन एच टू ओ क्या है फ्रेंड्स? इसके अंदर टेन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर यानी दस मॉलिक्यूल किसके हैं? पानी के मॉलिक्यूल है इसके अंदर। नेक्स्ट देखिएगा फ्रेंड्स, साहित्य अकादमी का मुख्यालय कहाँ है? फ्रेंड्स नई दिल्ली में। साहित्य अकादमी का मुख्यालय नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा नई दिल्ली। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, रावी नदी का वैदिक नाम क्या है? फ्रेंड्स पुरुषनी रावी नदी का वैदिक नाम है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, फेराडे किसकी इकाई है? फ्रेंड्स फेराडे धारिता की इकाई है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा धारिता। फ्रेंड्स आज के क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं। अगर फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी ना, तो वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करना, जिससे कि आपको आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले जाएगा और आप अपने एग्जाम की यहाँ पर बिल्कुल फ्री में तैयारी कर सकते हैं फ्रेंड्स, जिसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में इसका पूरा पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्रेंड्स। और कमेंट कीजिए फ्रेंड्स आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, हम उसी टॉपिक पर आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट किया करें। मिलते नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Good bye friends, take care, जय हिंद, जय भारत।